हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे बीसीसी और एमके के बीच में जो अगला टी टेन का मैच होगा इस सीरीज का। दोस्तों आज के दिन का पहला मुकाबला होने वाला है। मैं आपको बताऊंगा कि बीसीसी और एमके के टीम ने जो अभी तक इस टूर्नामेंट के मैचेस खेले हैं, इसमें कौन से प्लेयर पूरे इस टूर्नामेंट के अंदर ओपन करा है, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेले हैं, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कौन से बॉलर आपको कंप्लीट दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे और किसे इस मैच के अंदर आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए आप ले सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आपको देने वाला हूं, जिसके मदद से दोस्तों आप इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार टीम बना पाएंगे। तो एक बार इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना दोस्तों, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप एक शानदार से शानदार टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसको एक बार सिलेक्ट ज़रूर कर लेना, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो जैसे अपलोड होता है इस चैनल पर आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा दोस्तों, और सारे मैचेस का वीडियो आपको मिल पाएगा, जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको स्टैट्स हमारा पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों, तो लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। लाइनअप के बाद क्या होता है ना, इस मैच इस मैच से रिलेटेड अगर कोई भी जानकारी आता है, फाइनल टीम इसमें अगर कोई भी चेंजेस होता है तो वो टीम मैं आपको अपडेट कर देता हूँ इस ग्रुप में। तो एक बार ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं ना तो पहला कमेंट में मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है। आप जैसे क्लिक करोगे ज्वाइन का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना। I hope friends आपने ज्वाइन कर लिया होगा। चलिए अब स्टेट्स की ओर आगे बढ़ेंगे दोस्तों। ये जो मैच है बारह बजे ये मुकाबला देखने को मिलेगा, मिलन क्रिकेट ग्राउंड पर ये मुकाबला होने वाला है। पिच कंडीशन की बात करते हैं दोस्तों तो ये हालांकि अभी तक देखोगे बैलेंस पिच है, लेकिन बॉलर्स को थोड़ा एक्स्ट्रा सपोर्ट देखने को मिला है इस ग्राउंड पे। बीसीसी के जो टीम है पहला मुकाबला चेजिंग करते हुए जीता है, दूसरा मुकाबला की बात करते हैं तो यहाँ पे भी चेजिंग करते हुए जीते हैं। दो मैच खेला है, दोनों मैच जीतते हुए आए हैं अभी तक। एमके की बात करते हैं तो पहला मुकाबला एमके के टीम लॉस करा है, दूसरा मैच देखोगे एमके की टीम यहाँ पे चेजिंग करते हुए जीता है दोस्तों, और थर्ड मैच की बात करेंगे तो यहाँ पे भी चेजिंग करते हुए विन करा है। एमके की टीम काफ़ी मजबूत है दोस्तों, और अभी तक देखोगे तो यहाँ पे तीन मैच के अंदर खेला है तो यहाँ पे दो मैच इसमें जीता है और एक मैच लॉस किया है। और यहाँ पे बीसीसी की टीम दो मैच खेला है, दोनों मैच जीता है। मतलब एक एक चीज़ देखेंगे दोनों ही टीम एक बराबर स्थिति में और काफ़ी मजबूत है इनके प्लेयर्स, इनके टीम के प्लेयर्स, तो ध्यान रखना आप। चलिए बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बीसीसी के ओपनर बल्लेबाजों से। प्रमोद सुदेता जो कि टीम के आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे, ठीक है।
ये राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए सिक्स रन स्कोर कराया, दूसरे मैच के अंदर तेरह रन बनाए हैं। दोस्तों दोनों के मतलब दोनों मैच के अंदर देखोगे टीम के ओपन कराए इन्होंने। ओपनर बल्लेबाज है दोस्तों, इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे दारा के बारे में, ये जो प्लेयर है ये दोस्तों अगर आप देखेंगे ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर इन्होंने नौ रन स्कोर करा है, प्लस चार विकेट निकाले हैं। दूसरे मैच के अंदर अगर आप देखेंगे जीरो रन बनाए थे लेकिन दो विकेट निकाले हैं, पंद्रह रन खर्च किए थे दो ओवर की गेंदबाजी में। ये खिलाड़ी आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, प्लस दो ओवर कंफर्म गेंदबाजी करेंगे, ठीक है। बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, अभी तक बहुत अच्छा पॉइंट्स दिया हुआ है। कैप्टनसी के लिए इनको अपने टीम में ट्राई करेंगे हम लोग, क्योंकि ओपन भी कर रहे हैं प्लस गेंदबाजी भी कर रहे हैं कंप्लीट, तो ये आपके लिए बेस्ट हैं, ज़रूर से ज़रूर पिक करना। दलजीत सिंह टीम के कैप्टन है, राइट हैंड बल्लेबाजी करेंगे। फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर तेरह रन बनाए हैं, दूसरे मैच के अंदर थर्टी फोर रन बनाए थे, एक विकेट निकाले हैं। ये भी खिलाड़ी काफ़ी मजबूत है जो आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, प्लस गेंदबाजी लास्ट मैच के अंदर भी इन्होंने करा है, तो ये भी कहीं ना कहीं बेस्ट रहेगा। स्टार्टिंग के ये तीन प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। मनदीप सिंह ये राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ फास्ट बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। सेकंड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर दो रन बनाए थे, दो विकेट निकाले हैं, फिर बीस रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। ये जो प्लेयर है दोस्तों बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से पॉइंट्स देंगे। इन्हें अपने टीम के अंदर आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हो, बेस्ट चॉइस रहेंगे। सोनू लाल थर्ड डाउन पे खेलते हुए जीरो रन बनाए हैं। हरदीप सिंह फास्ट बॉलिंग करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर चार रन प्लस एक विकेट, फिर एक विकेट निकाले हैं। ये भी टीम के मेन गेंदबाज है जो कंप्लीट आपको दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इनको अपने टीम के अंदर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना है। राकेश बंगा की बात करेंगे, सेवन्थ राउंड पे खेलते हुए जीरो रन बनाए हैं। कमरजीत सिंह जो कि यहाँ पे दोस्तों पहले मैच के अंदर अगर आप देखेंगे तो बीस रन, दूसरे मैच के अंदर यहाँ पे छः रन स्कोर करा है। मिडल ऑर्डर का बैट्समैन है, इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। जीएल में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। राकेश को ड्रॉप करना है, इनको अपने टीम के अंदर ट्राई कर सकते हो। Gurvinder Singh right hand batting करेंगे, राइट हैंड फास्टर बॉलर है दोस्तों। पहले मैच के अंदर बारह रन स्कोर करा है, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। फिर छः रन बनाए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला। ये जो खिलाड़ी है थोड़ा लेट बैटिंग करेंगे, पाँच नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं दोस्तों, लेकिन फास्टर बॉलर है और दो बार ये भी गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। ट्राई कर सकते हैं अपने टीम के अंदर। दलजीत सिंह जो कि पहले मैच के अंदर आठ रन बना के एक विकेट निकाले हैं, दूसरे मैच के अंदर फ्लॉप रहा है, लेकिन ये ऑफ स्पिनर है दोस्तों, दो ओवर कंप्लीट गेंदबाजी करेंगे, ध्यान रखना। जेन का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। ये बल्लेबाजी गेंदबाजी दो मैच के अंदर अभी तक नहीं करा है। तो ये बीसीसी का रिकॉर्ड है दोस्तों, सेम आपको बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा बीसीसी का। ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के बेसिस पे दोस्तों अपने टीम में प्लेयर्स को पिक करते हुए चलो। लेकिन एमके की बात करते हैं, यहाँ पे धोनी जो कि दोस्तों कैप्टन है टीम का, दो मैच खेला है, पाँच नंबर पे बल्लेबाजी करा है पहले मैच के अंदर, छः रन बनाए थे, दूसरे मैच के अंदर पाँच रन स्कोर करा है। इनका रिकॉर्ड उतना बेटर रहा नहीं, इनको अवॉइड करना। रोशन ये जो है दोस्तों नौ नंबर पे खेलते हुए जीरो रन पे आउट रहा था, इनको अवॉइड कर सकते हैं। निम्ना डी सिल्वा की बात करेंगे, फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए राइट आर्म फास्ट बॉल करते हुए पहले मैच के अंदर आठ रन बनाए थे, एक विकेट निकाले हैं, फिर अट्ठारह रन बनाए थे तो इसमें कोई विकेट नहीं मिला। ये जो प्लेयर है ये दोस्तों टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी के साथ साथ ये आपको गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे, तो इनको अपने टीम के अंदर ट्राई करना है आपको, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देंगे।
तरिंदु की बात करेंगे, थर्ड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर आठ रन प्लस दो विकेट, फिर तीन रन प्लस एक विकेट। ओवरऑल अगर आप देखेंगे दोस्तों ग्यारह रन प्लस पाँच विकेट निकाल चुके हैं, जो आपको बैटिंग टॉप ऑर्डर पे करते हुए दिखेंगे। साथ ही साथ गेंदबाजी भी टीम के बहुत बढ़िया कर रहे हैं। तीनों अपने टीम के अंदर ट्राई करना है दोस्तों, आपके लिए बेस्ट रहेगा। हर्षावास जो कि पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर यहाँ पे एक रन स्कोर कराया सेकंड राउंड पे खेलते हुए। अहमद राजा अमजाद की बात करेंगे, ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर दस रन, दूसरे मैच के अंदर इक्कीस रन स्कोर करा है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे थर्टी वन रन स्कोर कराया दोस्तों पूरे सीरीज के अंदर। अदनान मलिक जो कि ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर जीरो रन पे आउट रहा था लेकिन प्लस दो विकेट निकाले थे। फिर बैटिंग से फ्लॉप, बॉलिंग से तीन विकेट, फिर पाँच रन प्लस एक विकेट। देखो अदनान मलिक भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, क्योंकि ये जो प्लेयर है दोस्तों टीम के टॉप ऑर्डर पे बॉलिंग बैटिंग करते हैं, ओपन करते हैं दोस्तों, प्लस आपको दो ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखते हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो पाँच रन बना के छः विकेट निकाल चुके हैं, जो आपके लिए बहुत अच्छा पिक रहने वाले हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी। दिनेश की बात करेंगे दोस्तों, फोर्थ राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर उन्नीस रन स्कोर कराया, प्लस एक विकेट निकाले हैं, फिर बीस रन बनाए हैं, फिर छः रन प्लस चार विकेट चटकाए हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो फोर्टी सिक्स रन बना के पाँच विकेट निकाल चुके हैं। प्रवीण पहले मैच के अंदर दो रन प्लस एक विकेट, फिर तीन विकेट, फिर एक विकेट निकाले दोस्तों। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो दो रन बना के पाँच विकेट निकाल चुके हैं, जो आपके लिए बहुत बेस्ट ऑप्शन रहेगा, जो कंफर्म आपको दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। इनको MK के टीम की तरफ से ज़रूर ट्राई करना है आपको। शहन फर्नांडो जो कि पहले मैच के अंदर दोस्तों यहाँ पे जीरो रन पे आउट रहा था, फिर यहाँ पे जीरो बॉलिंग से भी विकेट नहीं निकाल पाए थे, फिर दो विकेट और लास्ट मैच के अंदर भी दो विकेट निकाले। लास्ट के दो मैच के अंदर देखोगे बहुत शानदार वापसी हुआ है दोस्तों इनका, जो कंप्लीट दो दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दो दो विकेट निकाले हैं। और लास्ट जो खिलाड़ी यहाँ पे शेनल, जो पहले मैच के अंदर जीरो रन, दूसरे मैच के अंदर तैंतीस रन स्कोर करा, लेट बल्लेबाजी करे हैं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर बैटिंग इनका बढ़िया रहा था। तो ये दोनों ही टीमों का डिटेल्स है दोस्तों, बीसीसी और MK का। बैटिंग ऑर्डर I hope आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर के साथ सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड आपने देखा। दो ओवर कौन से बॉलर गेंदबाजी कर रही है ये भी आपको पता चल गया होगा। अब दोस्तों अब यहाँ से आप खुद से टीम क्रिएट कर सकते हो, लेकिन मैंने आपके लिए एक टीम क्रिएट करा है बिफोर लाइनअप। लेकिन दोस्तों मैं आपको हमेशा कहूँगा किसी की भी टीम आपको सेम कॉपी नहीं करना। मेरे टीम से दोस्तों आप आठ से नौ खिलाड़ियों को सेम रख सकते हैं, लेकिन एक से दो खिलाड़ी को ज़रूर से ज़रूर चेंज करना। चलिए अब रिकॉर्ड की ओर, स्टेट्स के बेसिस पे टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो विकेट कीपर में अगर आप देखेंगे तो प्रमोद बेस्ट रहने वाले हैं, क्योंकि बीसीसी के टीम की तरफ से ये खिलाड़ी टीम के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हैं। एच वास काफ़ी लेट बल्लेबाजी करते हैं दोस्तों, मैं इस वजह, इसको इन, इस वजह से ड्रॉप करूंगा और प्रमोद कुमार को मैं ट्राई करने वाला हूं अपनी टीम के अंदर। बैटिंग में देखेंगे तीन बैट्समैन, MK के टीम की तरफ से एक खिलाड़ी जी सिंह और यहाँ पे अगर आप देखेंगे के सिंह को मैंने ट्राई करके रखा है। ये तीनों जो है दोस्तों इनका बल्लेबाजी अच्छा रहा है, बैटिंग थोड़ा सा नीचे है। बीसीसी के टीम की तरफ से जी सिंह और यहाँ पे के सिंह को देखोगे थोड़ा लेट बैटिंग करेंगे, लेकिन रिकॉर्ड अच्छा है, हो सकता है इस मैच के अंदर टॉप ऑर्डर पे खेलेंगे। बाकी का बैटिंग ऑर्डर और भी नीचे है, इस वजह से दोस्तों मैं इन तीनों को अपने टीम के अंदर ट्राई करता हूं, जो आपके लिए सबसे सेफ और सबसे बेस्ट रहने वाले हैं।
ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे चार ऑलराउंडर ए मलिक बेस्ट रहेंगे दोस्तों। MK के टीम की तरफ से तीन खिलाड़ी जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करते हुए दिखेंगे। और डी शिको को मैं अपने टीम में ट्राई करूंगा। डी शिको जो आपके लिए बेस्ट रहेंगे बीसीसी के टीम की तरफ से, जो आपके लिए बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। एम सिंह और बी सिंह को ट्राई कर सकते हो, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने आपको कहा था एक से दो खिलाड़ी को ज़रूर चेंज करना, दोनों का रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है, तो ये चेंज आप खुद से कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। बाकी बॉलिंग में मैंने तीन बॉलर्स को ले रखा है दोस्तों, जिसमें MK के टीम की तरफ से ये दो यहाँ पे तीनों गेंदबाज है जो आपको कंप्लीट आपको दो दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे और तीनों के तीनों बॉलर्स काफ़ी बढ़िया विकेट निकाले हैं पूरे टूर्नामेंट के अंदर, इस वजह से सबसे बेस्ट रहेंगे। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो एच सिंह को ले सकते हो, जो बीसीसी के टीम की तरफ से इनका टी टेन रिकॉर्ड भी काफ़ी बढ़िया मैंने बताया था और गेंदबाजी ये कन्फर्म करेंगे, ध्यान रखना। तो अगर आप चाहें तो इनको ट्राई कर सकते हैं। जहां तक रहा कैप्टनसी की बात, तो कैप्टनसी के लिए मेरे हिसाब से ए मलिक बेस्ट है दोस्तों और वाइस कैप्टनसी के लिए डी शिको को मैं ट्राई करूंगा, जो आपके आपको ओपन करते हुए नजर आते हैं दोस्तों, प्लस दो ओवर गेंदबाजी भी करते हैं और इस वजह से बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देने के चांसेस है और इस वजह से मैं इनको ट्राई करूंगा। तो ये मेरे साइड से टीम है दोस्तों, इसमें आपको एक से दो खिलाड़ियों को ज़रूर से ज़रूर चेंज करना है वीडियो की मदद से। I hope आपको रिकॉर्ड से आपको हेल्प मिला होगा भाइयों। वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और अगर आप चैनल पर नए हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना। Thanks for watching.